कहीं आप भी सात लाख से दस लाख के बीच में एक SUV तो नहीं ढूंढ रहे हैं? या फिर आपने बुक कर ली हो, जैसे कि Nexon, Brezza, Venue, Sonet या फिर बोले Punch और Exter जैसी SUV. तो रुकिए जनाब, क्योंकि हाल ही में महिंद्रा ने अपनी मोस्ट अवेटेड SUV जो कि XUV 3XO के नाम पे है, उसे लॉन्च कर दिया है और जिसने मार्केट में लॉन्च होते ही तहलका मचा दिया है गाइस। आज की वीडियो काफी ज्यादा स्पेशल रहने वाली है। अगर आपका बजट सात लाख से दस लाख के बीच में है और आप चाहते हैं एक बढ़िया SUV जिसमें आपको बेहतरीन फीचर्स तो मिले ही, साथ ही साथ जिसके लुक्स शानदार हो, फीचर में भी दमदार हो और सेफ्टी भी अच्छी खासी मिल जाए, तो ये वीडियो आपके लिए है गाइस। तो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल CarWood को अभी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दें जिससे आने वाले इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके पास जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। तो गाइस बिना देरी किए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे महिंद्रा XUV 3XO के वेरिएंट्स की, इंजन स्पेसिफिकेशन की, मिलने वाले माइलेज की, साथ ही साथ इसमें मिलने वाले टॉप क्लास फीचर्स की। तो गाइस शुरुआत करते हैं इसकी प्राइसिंग से ही। अगर हम बात करें इसके बेस वेरिएंट की, तो ये वेरिएंट सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी रहने वाला है गाइस। महिंद्रा ने इस वेरिएंट में सारा कुछ आपको दे दिया है। अगर हम बात करें बेस वेरिएंट MX1 की, तो ये आपको साढ़े सात लाख एक्स शोरूम प्राइस में देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको तीन कलर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जो कि है व्हाइट, ग्रे और ब्लैक गाइस। साथ ही साथ इसमें आपको 1.2 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर हम बात करें इसके ट्रांसमिशन की, तो यहाँ पर आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन देखने को मिल जाते हैं। अगर हम बूट स्पेस की बात करें तो यहाँ पे महिंद्रा ने कुछ ज्यादा सुधार तो नहीं किया है। पहले के मुकाबले में इसका बूट स्पेस अभी भी बाकी सारे सेगमेंट में आने वाली SUV से कम ही रहने वाला है गाइस। 295 लीटर का बूट स्पेस देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ अगर हम बात करें ग्राउंड क्लियरेंस की, 201 mm की ग्राउंड क्लियरेंस जो कि Nexon के बाद सबसे ज्यादा है गाइस इसके सेगमेंट में। तो गाइस ये तो हो गई कॉमन बातें जो कि आपको सारे वेरिएंट में देखने को मिल जाती हैं। साथ ही साथ अगर हमने इतनी सारी बातों का जिक्र कर ही दिया तो माइलेज की भी बात कर ही लेते हैं। अगर हम माइलेज की बात करें तो यहाँ पर महिंद्रा क्लेम करती है 18 से 19 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन के साथ। जी हाँ गाइस, जो कि टर्बो चार्ज है। अगर हम बात करें कुछ स्पेशल फीचर्स की, तो यहाँ पर आपको bio halogen projector headlamp, LED turn indicators on ORVM, LED tail lamps. जी हाँ, आपको यहाँ पर कनेक्टेड टेल लैम्प नहीं मिलने वाली है गाइस, ये आप जरूर याद रखें, ये आपको टॉप एंड में मिलने वाली है। अगर हम बात करें टायर साइज की, तो यहाँ पर 16 इंचेस के टायर मिलेंगे जो कि आपको स्टील व्हील मिलेंगे गाइस। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ORVMs देखने को मिल जाएंगे, ऑल पावर विंडोज देखने को मिल जाते हैं जो कि खास तौर पे आपको बेस वेरिएंट में कहीं पे भी देखने को नहीं मिलते हैं गाइस। फ्रंट आर्मरेस्ट आपको देखने को मिल जाता है जो कि काफी ज्यादा कंफर्ट आपको प्रोवाइड करने वाला है अगर आप लॉन्ग जर्नी करने वाले हैं। साथ ही साथ बेस वेरिएंट में ही आपको 60-40 का स्प्लिट सीट ऑप्शन देखने को मिल जाता है जो कि अगर हम बात करें तो प्रैक्टिकली काफी ज्यादा फायदेमंद रहता है गाइस। इसके अलावा आपको 12 volt socket, USB charger front और रियर दोनों साइड में देखने को मिल जाता है। Rear AC vents, adjustable headrest rear side में भी देखने को मिल जाते हैं। अगर हम सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे भी महिंद्रा ने गर्दा उड़ा के रखा है। यहाँ पर आपको ABS, EBD, साथ ही साथ electronic stability control, ISOFIX child seat, parking sensor आपको देखने को मिलेंगे और साथ ही साथ सबसे बड़ी बात आपको यहाँ पे 6 एयरबैग्स देखने को मिल जाते हैं, वो भी बेस वेरिएंट से ही। जी हाँ गाइस, महिंद्रा ने यहाँ पे सेफ्टी के मामले में तो काफी बढ़िया काम किया है। तो गाइस ये थी महिंद्रा XUV 3XO का बेस वेरिएंट जो कि MX1 के नाम पे लॉन्च हुआ है। इसकी प्राइसिंग आपको बता ही दी है साढ़े सात लाख एक्स शोरूम प्राइस, जिस वजह से इसके कंपटीशन में काफी सारी गाड़ियां आ चुकी हैं गाइस। यहाँ तक कि अगर आप टाटा पंच लेने की सोच रहे हैं या फिर एक्स्ट्रा लेने की सोच रहे हैं या फिर सोच रहे हैं बड़ी गाड़ी जैसे कि Nexon, Brezza, वेन्यू, इन सभी के कंपटीशन में महिंद्रा ने XUV 3XO के बेस वेरिएंट को उतार दिया है, जो कि मेरे हिसाब से अभी तक का सबसे most value for money variant रहने वाला है गाइस, जिसमें आपको सारे बेसिक फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। ये आपको केवल पेट्रोल इंजन में देखने को मिलेगा गाइस, जो कि 1.2 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन है, जिसमें आपको 109 bhp की पावर और 200 एनएम का टॉर्क देखने को मिल जाता है। तो गाइस ये था महिंद्रा XUV 3XO का बेस वेरिएंट। अगर हम बात करें MX2 की, जो कि इसका सेकंड बेस वेरिएंट है, ये आपको केवल डीजल वेरिएंट में ही देखने को मिलेगा गाइस, जिसकी प्राइसिंग रखी गई है 10 लाख एक्स शोरूम प्राइस, जो कि आपको केवल मैनुअल ट्रांसमिशन में देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें इसमें मिलने वाले फीचर्स की, तो MX2 में आपको वो सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे जो कि मैंने अभी आपको MX1 में बताए हैं गाइस। इसके अलावा यहाँ पर आपको सेवन कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको white, black, blue, green, red and dark green, साथ ही साथ बेज कलर में ये देखने को मिल जाती है, जो कि काफी अच्छी बात है। यहाँ पर आपको 10.25 इंच की टच स्क्रीन देखने को मिल जाती है, साथ ही साथ म्यूजिक सिस्टम के साथ ही आपको देखने को मिल जाता है, जहां पर आपको फोर स्पीकर्स प्रोवाइड किए गए हैं। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं, कीलेस एंट्री है, फॉलो मी हेडलैम्प्स है गाइस, यानी कि आपको केवल चार फीचर्स एक्स्ट्रा इसमें दिए गए हैं जो कि MX1 के अलावा एड ऑन हुए हैं। अगर आपको एक फन टू ड्राइव कार चाहिए जो कि डीजल में हो और साथ ही साथ जिसके लुक शानदार हो और नई डिजाइन में लॉन्च हुई हो, तो महिंद्रा की XUV 3XO का डीजल वेरिएंट का बेस वेरिएंट यहाँ आप जा सकते हैं। बात करते हैं MX2 Pro की। यहाँ पर आपको डीजल और पेट्रोल दोनों ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। पेट्रोल में आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों देखने को मिलेंगे, वहीं डीजल में केवल मैनुअल ट्रांसमिशन देखने को मिल जाता है। अगर हम डीजल की बात करें तो ये 10.4 लाख का आपको मिल जाता है, वहीं पेट्रोल मैनुअल आपको 9 लाख एक्स शोरूम प्राइस में मिल जाता है। वहीं पेट्रोल ऑटोमेटिक की बात करें तो ये आपको 10 लाख एक्स शोरूम प्राइस के अंदर में मिल जाता है। अगर हम बात करें इसके कलर की तो सेवन कलर ऑप्शन में आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको MX2 Pro में आपको इलेक्ट्रिक सनरूफ देखने को मिल जाती है, आपको पैनारोमिक सनरूफ यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगी। साथ ही साथ इस वेरिएंट में आपको व्हील कवर्स भी देखने को मिल जाते हैं, यानी कि यहाँ पे केवल सनरूफ एड ऑन हुई है गाइस। तो गाइस ये था MX2 Pro। अगर आपको सनरूफ चाहिए XUV 3XO के अंदर तो आपको MX2 Pro की तरफ जाना चाहिए। बात करते हैं MX3 की, जो कि आपको डीजल में मैनुअल ऑटोमेटिक ये भी आपको देखने को मिल जाते हैं, वहीं पेट्रोल में भी आपको मैनुअल ऑटोमेटिक दोनों में देखने को मिल जाता है। अगर हम डीजल मैनुअल की बात करें तो 10.9 लाख एक्स शोरूम प्राइस में मिल जाता है, वहीं डीजल ऑटोमेटिक में ये आपको 11.7 लाख एक्स शोरूम प्राइस में देखने को मिल जाता है। पेट्रोल की बात करें तो पेट्रोल मैनुअल में 9.5 लाख एक्स शोरूम प्राइस में मिल जाता है, वहीं petrol automatic 11 lakh ex showroom price में देखने को मिल जाता है। सेवन कलर ऑप्शन के साथ आपको ये देखने को मिल जाता है। अगर फीचर्स की बात करें तो MX2 टू के अलावा इसमें आपको Android Auto and Apple CarPlay देखने को मिल जाता है, जो कि वायरलेस लेने वाला है गाइस। साथ ही साथ यहाँ पर आपको क्रूज कंट्रोल भी देखने को मिल जाएगा, वायरलेस चार्जर देखने को मिल जाएगा। तो गाइस अब हम बात करते हैं एम एक्स थ्री प्रो की। तो यहाँ पर आपको डीजल मैनुअल और पेट्रोल मैनुअल दोनों देखने को मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पर ऑटोमेटिक केवल पेट्रोल का आपको देखने को मिलता है। अगर हम प्राइस की बात करें तो M X three pro diesel manual आपको 11.4 लाख एक्स शोरूम प्राइस में देखने को मिलता है, वहीं पेट्रोल मैनुअल आपको 10 लाख एक्स शोरूम प्राइस के अंदर में देखने को मिलता है। अगर हम पेट्रोल ऑटोमेटिक की बात करें तो साढ़े ग्यारह लाख एक्स शोरूम प्राइस में देखने को मिल जाता है। ये वेरिएंट भी आपको सेवन कलर ऑप्शन के साथ देखने को मिल जाता है गाइस। अगर इसमें फीचर्स की बात करें तो ऊपर जितने भी मैंने आपको वेरिएंट्स के फीचर्स बताए हैं वो सारे आपको देखने को मिलेंगे। उसके अलावा तीन और फीचर्स यहाँ पे एड ऑन किए गए हैं गाइस। सबसे पहले आपको इसमें दोनों एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स देखने को मिल जाते हैं, साथ ही साथ आपको इसमें इन्फिनिटी एलईडी टेल लैम्प्स देखने को मिल जाती है, यानी कि यहाँ पर आप बोल सकते हो कनेक्टेड टेल लैम्प्स आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। जी हाँ गाइस, साथ ही साथ यहाँ पर आपको थोड़े से जो व्हील कैप्स हैं, व्हील कवर्स हैं, वो आपको थोड़ा चेंज देखने को मिलेंगे। यही तीन ऑप्शन आपको एक्स्ट्रा देखने को मिलते हैं। इसके अलावा बाकी सारे फीचर्स आपको वही देखने को मिलेंगे जो मैंने आपको ऊपर एक्सप्लेन किए हैं गाइस। तो गाइस ये थी एम एक्स थ्री प्रो। अब हम बात करते हैं लग्जरी वेरिएंट की, जो कि है गाइस इसके ए एक्स वेरिएंट। तो यहाँ पर हम पहले बात करते हैं ए एक्स फाइव की, जो कि आपको डीजल ऑटोमेटिक और मैनुअल, साथ ही साथ पेट्रोल ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों में देखने को मिल जाता है। अगर हम बात करें डीजल मैनुअल की, ये आपको बारह लाख नौ हजार एक्स शोरूम प्राइस, साथ ही साथ डीजल ऑटोमेटिक आपको बारह लाख नवासी हजार एक्स शोरूम प्राइस में देखने को मिल जाता है। वहीं पेट्रोल मैनुअल आपको दस लाख उनसत्तर हजार एक्स शोरूम प्राइस, वहीं पेट्रोल ऑटोमेटिक आपको दस लाख उन्नीस हजार एक्स शोरूम प्राइस के अंदर में देखने को मिल जाता है। कलर की बात करें तो यहाँ पर आपको एट कलर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जिसमें येलो कलर को एड ऑन किया गया है गाइस, जो आपने टीजर में काफी ज्यादा देखा भी होगा। अगर हम बात करें इसमें मिलने वाले फीचर्स की, तो ऊपर सारे वेरिएंट्स के फीचर्स तो इसमें मिलने ही वाले हैं। उसके अलावा आपको यहाँ पे जो इसकी एमआईडी है वो भी 10.25 इंचेस की ही मिलने वाली है, जो कि टच रहने वाली है गाइस। साथ ही साथ आपको इसमें कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाती है, 16 इंचेस के डायमंड कट्स अलॉय व्हील्स देखने को मिल जाते हैं, rear view camera, start stop button, tyre pressure monitoring system, साथ ही साथ auto headlamps, rain sensing wiper, rear wipers and rear washer जैसे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपको सिक्स स्पीकर्स देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आपको कुछ फीचर्स तो एक्स्ट्रा देखने को मिलते हैं, लेकिन प्राइस भी यहाँ पे ज्यादा रहने वाली, यानी कि जो भी फीचर्स आपको ट्रेलर टीजर में दिखाए हैं महिंद्रा ने, वो ए एक्स फाइव से शुरू होते हैं गाइस। आप बात करते हैं ए एक्स फाइव लग्जरी की। जी हाँ गाइस, ए एक्स फाइव एल की। तो गाइस असली फीचर्स मिलने शुरू होते हैं ए एक्स फाइव लग्जरी से। जी हाँ गाइस, यहाँ पर आपको सबसे पहले तो डायरेक्ट इंजेक्शन पेट्रोल इंजन देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको 128 बीएचपी की तगड़ी पावर, साथ ही साथ 230 एनएम का बेहतरीन टॉर्क देखने को मिल जाता है, जो कि कहीं ना कहीं 1.2 लीटर टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन से काफी ज्यादा रहने वाला है गाइस। इसी की वजह से इसके प्राइसिंग जो है वो कहीं ना कहीं बढ़ जाते हैं। ये आपको केवल पेट्रोल ऑप्शन में ही देखने को मिलती है, यानी कि पेट्रोल मैनुअल और पेट्रोल ऑटोमेटिक दोनों ऑप्शन में देखने को मिल जाती है। हम बात करें पेट्रोल मैनुअल की, तो ये आपको ग्यारह लाख निन्यानवे हजार एक शोरूम प्राइस, साथ ही साथ पेट्रोल ऑटोमेटिक में ये साढ़े तेरह लाख एक शोरूम प्राइस के अंदर में मिल जाती है। अगर हम बात करें इसमें मिलने वाले स्पेशल फीचर्स की, तो ऊपर सारे वेरिएंट्स के फीचर्स तो इसमें मिलते ही हैं। उसके अलावा इसमें मिलता है लेवल टू अडास फीचर, साथ ही साथ इसमें आपको मिलने वाला है 360 डिग्री का कैमरा, साथ ही साथ इसमें मिलने वाला है गाइस ऑटो डिम IRVM। इसके अलावा electronic parking brake, cool glove box जैसे फीचर्स भी आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कि इस वेरिएंट को रियल में लग्जरी बना देते हैं गाइस। तो गाइस ये था AX5 luxury variant. अब हम बात करते हैं AX7 की, जो कि आपको डीजल और पेट्रोल दोनों ऑप्शन में देखने को मिल जाता है। डीजल आपको मैनुअल मिलने वाला है जो कि रहने वाला है तेरह लाख उनसत्तर हजार, वहीं डीजल ऑटोमेटिक आपको साढ़े चौदह लाख एक शोरूम प्राइस के अंदर में मिलने वाला है। वहीं पेट्रोल आपको डायरेक्ट इंजेक्शन वाला मिलने वाला है जिसमें आपको मैनुअल साढ़े बारह लाख, वहीं आपको पेट्रोल ऑटोमेटिक चौदह लाख एक शोरूम प्राइस के अंदर में मिलने वाला है। यहाँ पर आपको सारे कलर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, साथ ही साथ आपको डुअल टोन में भी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। अगर बात करें AX7 में मिलने वाले एड ऑन फीचर्स की, सबसे बड़ी चीज यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है पैनोरामिक सनरूफ, जिसकी हाइप महिंद्रा XUV ने काफी पहले से बना के रखी है। जी हाँ गाइस, यहाँ पर आपको हरमन का म्यूजिक सिस्टम देखने को मिल जाता है जिसमें आपको सब वूफर और एम्पलीफायर भी देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा लेदरेट सीट, साथ ही साथ डायमंड कट्स अलॉय व्हील्स जो कि 17 इंचेस के साथ देखने को मिल जाते हैं, जो कि दिखने में काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लगने वाले हैं गाइस। इसके अलावा आपको एलईडी फॉग लैंप्स देखने को मिल जाएंगे, फ्रंट पार्किंग सेंसर यहाँ पे एड ऑन कर दिए गए हैं, फास्ट चार्जिंग का भी ऑप्शन आपको AX7 से देखने को मिल जाता है। तो गाइस ये थी AX7। अब बात करते हैं AX7 luxury की, जो कि इसका टॉप एंड रहने वाला है। बात करते हैं प्राइसिंग की, तो AX7L की प्राइसिंग शुरू होती है गाइस चौदह लाख एक शोरूम प्राइस से। जी हाँ गाइस, आपका इसका पेट्रोल मैनुअल आपको मिल जाएगा तेरह लाख निन्यानवे हजार एक शोरूम प्राइस, वहीं पेट्रोल का ऑटोमेटिक आपको यहाँ पे साढ़े पंद्रह लाख एक शोरूम प्राइस के अंदर में मिल जाता है। वहीं अगर हम डीजल मैनुअल की बात करें तो यहाँ पर आपको पंद्रह लाख एक शोरूम प्राइस में मिलने वाला है, लेकिन यहाँ पर डीजल का ऑटोमेटिक आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। अगर हम बात करें इसमें मिलने वाले एड ऑन फीचर्स की, तो यहाँ पर आपको लेवल टू अडास सिस्टम देखने को मिल जाता है, साथ ही साथ 360 डिग्री कैमरा का भी यहाँ पर प्रोविजन आपको देखने को मिल जाता है AX7 के अलावा। तो गाइस ये थी महिंद्रा की 3XO, जो कि काफी बेहतरीन साबित होने वाली है इसके सेगमेंट में। अगर मैं बात करूं इसके सबसे वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट्स की, तो ये यहाँ पर रहने वाला है इसका बेस वेरिएंट, जो कि MX1 है गाइस। तो अगर आप भी लेने का प्लान कर रहे हैं MX1, जो कि इसका बेस वेरिएंट है, तो अभी के अभी इसको बुक कर लें गाइस, क्योंकि इसकी वेटिंग काफ़ी ज़्यादा रहने वाली है। अगर आप लग्जरी में जाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप AX5L ले सकते हैं गाइस। अगर आपको बजट का कोई इश्यू नहीं है तो आप AX7L की तरफ भी जा सकते हैं, जिसमें आपको सारे टॉप क्लास के फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। आपको कौन सा वेरिएंट अच्छा लगा आप comment सेक्शन में जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, साथ ही साथ चैनल CarWood को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। तो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, till then keep you and your family safe. जय हिंद, टाटा, बाय बाय।